ओंग्रेस को जिस तरीके से बड़ा बड़ा पद मिलते जा रहा है उसी तरह से असोग गहलोत भी अपनी दबाव से निपटना चाहते हैं बतादे कि पार्टी के नेता रोहन कुपता कहते हैं कि राजस्तान के मुख मंत्री असोग गहलोत के लोग प्रियता और पार्टी विधायगों के बीच बने भरोसे से इनकार नहीं किया जा सकता लेकिन यह इस्तिती तभी तक रहती है जब तो कांग्रेस पार्टी के सिर्शक नेता अपने मुख मंत्री के साथ खड़े हैं बताती कि कांग्रेस पार्टी गुजरात बिधान सबचुनाव में अगनी परिक्षा के दोर से गुजर रही है हिमाचल में मद्दान हो चुके हैं और कांग्रेस को वहाँ के रिवाज और एंटी एंकमेंसी से उमीद है इस भी रजस्तान के प्रभारी अजय मकान ने अपने पद से इस्तिफा दे दिया है नो निर्वाचित अध्यक्ष मलिक आरजुन खड़के को ऐसे दोर में अपनी शोतनावतियों का पता है उन्हें मालूम है कि गुजरात बिधान सबचुनाव से ठीक बात रजस्तान के राजनीतिक हालत से दोचार होना है रजस्तान के तमाग मेताओं ने भी कांग्रस मुख्याले के रुख में भाप कर मुख मंदरी असोग गहलोत के खिलाब बोलना शुरू कर दिया है पुर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी और राहुल गांधी ने भी चाहते हैं ये कि मुख मंत्री गहलोत अपनी सम्मान जनक इस देदी को खुद महसूस कर लें देखना है कि असोग गहलोत इस चोतरपत दबाओ से कैसे निपटेंगे और इस भारत जोड़ो यतरा को जिस तरीके से अपना मुकाम मिल रहा है उसी तरीके से सब चाहते हैं कि असोग गहलोत भी अपनी मुकाम हासिल करें और कैसे निपटेंगे इस चुनोतियों सा तो इस पे आपको क्या कहना है नीचे कॉर्ण बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं और आपने अब तक चाहों को सब्सक्राइब ने किया है तो कर सकते हैं